तो हेई गाइस गुड मारी और वेल्कम बैक टू दे अंदर वीडियो में हूँ सुभम और आप से भी गस्वागत है मैरे चैनल औरेडबल 251 तो आज हमारे पास है एक न्यू बाइक जो काफी रेर बाइक है और हमारे जहरकण में भी काफी रेर बाइक है और हाली में यह वाली लुक जो सेम आती है इसमें भी आती है अपरिला 457 में 125 CC भी इसकी उसमें भी आता है और 660 CC है और 1100 CC वाली बाइक में भी सेम लुक आता तो यही लुक के कारण अभी काफी ज़्यादा पॉपलर हो चुकी है बाइक देखने में काफी अच्छा लग रहा और यह तो 360 वी आपको लिखाया भी और अब इसकी स्पेक्स की बात करते हैं स्वाइज यह रही बाइक और मैं अभी बाइक की स्पेक्स बताने वाला हूँ जो क्या क्या चीजी है इसमें कितनी CC की इंजिन है होप तो आपको पता ही होगा कि CC कितनी की है बट मैं फिर भी बताना चाहूंगा कि इसकी CC 450 size 5CC की इंजिन है जो पावर प्रोडुस करती है 46.9 कप बहुत और 43.5 नम का टॉक्ट प्रोडुस करती है तो काफी अच्छी है बाइक और अभी इस सेग्मेंट में आपको इसमें लिक्विट कुल इंजिन मिल जाता है क्लच आपको एसेश एंसलिप इसमें पेट्रल टाइब इंजिन है और अगर आप इसकी सीट हाइट देखोगे अच्छी तरीका से मैं दिखा रहा हूं तो 800 mm की सीट हाइट है और इस वाइक में ट्विन सिलिंडर मिलता है आपको जो काफी अच्छा है देख में मजा आ रहा और टायर की बात करते तो पी देख सकते हैं फ्रेंट में आपको ABS दीख रहा होगा और रेर वाले भी दिखा देता हूँ आप यह रही रेर में भी ABS है और डॉल डिसक है डॉल ABS है तो बाइक काफी अच्छा लग रहा और आप में सीट भी कफी कमफर्ट है स्मूथ है ऐसा नहीं कि ज्यादा हाड है सीट सीट ठीक है आपको रेर सीट भी मिल जाता है और पीछे का ग्रैबरिल इसका इंड बिल्ड है जो काफी अच्छा है आपको दिखाता हूँ और इस साइड वाला भी आपको में भी दिख रहा हो कि नहीं पता नहीं है आप दिख रहा हो और बेक लाइट देख सकते हैं इसी खुट की अपनी बनाएवी डिजाइन है जो काफी अच्छी लगती है और इंडिकेटर आपको एलेडी वाली इंडिकेटर मिल जाती है बैक लेगते हैं वह मैं आपको दिखाता हूँ देखिए साइड पर यहीं पर ड़ती है डी आरल के जस्थ उसी लेन पर तो यह काफी अच्छी चीज है यह यू़िक्स मेरे को देखने मिली है और कितिकाम सेषी में काफिर मिलती है तो यह अच्छी बात और डी आरल आपको अबको ब्रेंट के मिल जाता है और रेर में आपको 200 का डिक्स मिल जाता है और ब्रेक कलीब। मिल जाता है यहां से अन्दर की दरभें दो पाइप है जो लिदी एर को लेती है जो फिल्टर को फिल्टर के पास लेके जाती है जिसके कारें हीटी इसू जादा ना हो तो यह काफी अची चीज़ है कि और गेर के बाद करे तो इसमें भी छे कि आता एक नीचे और पांच गेर ऊपर और इसका गेर की श्टाइल में दिख्चा रहा हुआ हो और पीछे वाले की मॉनोफुकर इस जगाब पर है जो आपको दिखती होगी ग्रेयर मॉनोफुकर फ्रेंट वाले सस्पेस्टन आपको दिखा रहा हूँ और अपरिला की यहां पर आरस लिखे वी है और अपरिला की नीचे बैजिंग है लोगों लिखे वी अच्छी तरीकर से काफ इछ लग दिखने ना इंजिन की लुकिस इस तरह से और इंजिन भी काफे बड़ा है लेकना मच लगा आपको यहां पर मिल जाता है नीचे अंडर अपर अब ही टाइम आ गया है अपको इस बाइक का आवास सुना आने का जिसका बेसबडी सी इंतिजार था या चलिए स्टार्ट करते हैं इस बाइक को कि कुछ इस तरह से है अब मैं स्टार्ड करता हूं बाइक को न्यूटल करना पड़ेगा बाइक को बाइक गियर पर है तो बाइक न्यूटल हो गई अब आज सुनामी के पा रही है कि अजयर सुनामी के अजसार्ण तार्ड करता है तो कैसे लगी आवाज आपको रिला RS457 की और यह आइडल साउंड है बॉडी पॉस्टर भी काफी अच्छा सेक्सी है इसमें आपको स्लीपर क्लच मिल जाता है आप देख सकते हो और इसमें राइड वायर मिल जाता आपको फोटल पर बस यह कुछ है और आपको यह हैंडल बार जो पोस्टर दिखा रहा है आपको यह हैंडल बार यह काफी अच्छे दिखती है यह ऐसा फील करागी है कि आप सूपर बाइक की राइड कर रहे हो ऐसा कुछ नहीं और मीरर देख सकते हो विजिबलेटी इसमें भी काफी अच्छी आती है मिरर की थोड़ी से वाइड है जैसे करन तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि थोड़ी से वाइड है तो थोड़ा अडर लगेगा ट्राफिक में कहीं सटना जा बट ओवरल बाइक काफी अच्छी है ऐसा को नहीं की है और अप्रिला की हैंडल यहां पर खुद की बैजिंग आती है तो गाइज मिलते एक नए वीडियो के साथ एक नए प्लेस में और एक नए बाइक के साथ तब तक के लिए टेक किया बाइस सी यू इन दे नेक्स वीडियो